नमस्कार भारत, नमस्कार साथियों, आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत, वंदन YOUTH GURUKUL के यूट्यूब चैनल पर। एक नई वैकेंसी का आगाज, एक नई वैकेंसी आपके सामने। देखिए, हम कोरोना काल के बाद बहुत दिनों से सोच रहे थे कि वैकेंसीज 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 पर देखिए अब मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से भी वैकेंसीज आ चुकी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से SSC CHSL का डिक्लेरेशन हो चुका है। जो भी युवा ग्रेजुएशन और ट्वेल्थ pass हैं, ट्वेल्थ pass वाले स्पेशली यहाँ पे टेन प्लस टू ही है, तो SSC CHSL का आगाज 6 तारीख को, 6 November 2020 को SSC के द्वारा NOTIFICATION जारी कर दिया गया। वो NOTIFICATION आपको YOUTH GURUKUL के ऐप के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको बिल्कुल डाउनलोड कर लिए। उसकी मोटी-मोटी बातें हम यहाँ पे करेंगे। देखिए, पहली बात तो मोटी बातें, ये जो चीजें बता रहा हूं ये कहीं पे मिल जाएगी, इससे कोई लेना देना नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट होती है तैयारी। क्या आप आने वाली उस एग्जाम के लिए मानसिक रूप से तैयार हैं? क्या आप उन चीजों के लिए, मतलब तैयारी तो वो की वही साहब, तैयारी के लिए मैं आपको यहाँ पे छोटी-छोटी चीजें हैं। SSC CHSL combined higher secondary level ten plus two level. हम ये मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में इन नौकरियों का अभाव है, मतलब यहाँ पे जनरली कोई तैयारी करता नहीं है। एमपी की एग्जाम की तैयारी कर लेते हैं, SSC में बहुत गिने चुने लोग तैयारी करते हैं, जो बिहार और यूपी लोगों के लिए वरदान है। हम लोग तैयारी नहीं करते। तैयारी क्यों नहीं करते? क्योंकि इतना लंबा समय और इसमें 3 टायर में एग्जाम होती है, तो वो कौन करे? Tier exam, tier 1, tier 2, tier 3, तो इतना तो पेशेंस है ही नहीं। पर इतना धैर्य रखोगे साहब, जीवन का बहुत ही सुपीरियर जॉब में से ये आती है, है ना। SSC की सारी जॉब्स आती है, भले वो CHSL हो या CGL हो, बहुत ही बड़ा अवसर होता है। तो यहाँ पर जो भी युवा अभी नए युवा हैं, जो 12वीं pass हुए और जिनकी एज जो है, उस एज के बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। छोटी-छोटी चीजें हैं, देखो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो इसका डेट हो चुका है 6/11/2020 से इसकी शुरुआत हो चुकी है। कितनी तारीख से? 6/11/2020 से। ये चलेगी आपकी 15/12/2020 तक। इसका मतलब होता है लगभग ये कल से स्टार्ट हो चुकी है। आप तो अपना फॉर्म भर के और एकदम अपनी एलिजिबिलिटी को खत्म। एग्जाम डेट इसका जो रहेगा वो रहेगा अप्रैल में। देखो, सबसे पहली बात एक स्टूडेंट के जहन में ये आता है, फॉर्म की लास्ट तारीख कब है ने उसकी एग्जाम कब है, मतलब what is the form submission date या लास्ट सबमिशन डेट। लास्ट के ऊपर बड़ा कंसंट्रेशन रहता है उनका। जैसे कि SSC बहुत सारा पैसा मांग रही है, उनको तो आज ही जमा करवा लेगी, कुछ नहीं है बहुत। SSC की एग्जाम में बहुत कम फीस लगती है, पहली चीज। उसके बाद एग्जाम की बात करें, एग्जाम की, तो वो टीयर 1 की एग्जाम होगी 12 अप्रैल 2021 से 27 अप्रैल सॉरी 27 अप्रैल 2021 तक। इसको बोलते हैं टीयर वन की एग्जाम। इस टीयर वन के बाद टीयर टू, सॉरी, तो टीयर वन की एग्जाम जो होगी 12 अप्रैल से 27 अप्रैल के बीच में, यानी इसका मतलब होता है आज की तारीख में देखें तो हमारे पास इतना समय है, इतना समय है कि कोई नहीं। इसमें पे स्केल जो होती है, देखो जो होती है पहली पोस्ट तो लोअर डिविजनल क्लर्क, मतलब कुल मिला के सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी ऑफिस, ऑफिस होते हैं उन सब में जो क्लर्क की जॉब होती है वो है टेन प्लस टू। तो सबसे पहली LDC lower divisional clerk, PA postal assistant, DEO यानी डेटा एंट्री ऑपरेटर, ये आपकी पोस्ट। इसमें जनरली क्या होता है, ये उन्नीस हजार नौ सौ के लगभग इसका पे स्केल होता है। पोस्टल असिस्टेंट का थोड़ा ज़्यादा होता है, पोस्टल असिस्टेंट का आपका लगभग पच्चीस हज़ार पाँच सौ होता है, और उसके बाद इसका उन्नीस, उनतीस हज़ार नौ सौ और इसका पच्चीस हज़ार नौ सौ के लगभग, ये जनरली ये रहता है। मतलब कुल मिला के आपको लगते ही तीस हज़ार से ऊपर की सैलरी मिलेगी, क्योंकि ये बेसिक सैलरी है। इसके बाद इसके ऊपर डीए भी होता है और सारी चीज़ें होती है, तो इसके लिए टेंशन नहीं, आपको लगते ही तीस हज़ार प्लस की सैलरी मिलेगी। और सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेस में फाइव डेज वीक रहता है, मतलब शनिवार और रविवार फुल हॉलीडे होता है, मतलब इससे अच्छा क्या साहब। और इस जॉब के लिए बिल्कुल आज से भिड़ जाइए, सारी चीज़ों को छोड़ दीजिए, दुनिया के सारे बंधन को छोड़ दीजिए और बस भिड़ जाइए इसमें साहब। इसमें वैकेंसीज की बात करें अगर हम, तो vacancies will be declared later, पर लगभग इसमें पाँच हज़ार वैकेंसी टेंटेटिव है। ये सभी गुप्त सूत्रों से हिसाब से है, पर इसमें वेबसाइट भी बाद में डिक्लेयर करेगी, पर पाँच हज़ार वैकेंसीज तो लगभग लगभग आएगी आएगी। और एज इसमें होती है अट्ठारह से सत्ताईस। और एजोन, एजोन यहाँ पर है एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस, यानी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को इसकी डेट रहेगी। ठीक है, अब इसकी एग्जाम के पैटर्न के बारे में बात करते हैं। तो एग्जाम जो होती है ये तीन टीयर में होती है, टीयर वन, टू और थ्री। ठीक, सबसे पहले टीयर वन जो होती है उसमें वही आपके पास आपकी जो रीजनिंग होती है, इसको अपन जनरल इंटेलिजेंस बोलते हैं। दूसरा होता है क्वांटिटी एप्टीट्यूड, जिसको हम मैथ्स बोलते हैं। तीसरा होता है आपका इंग्लिश, बेसिक इंग्लिश, और उसके बाद चौथा जनरल अवेयरनेस। ठीक, इसके 25 क्वेश्चन, इसके भी 25 क्वेश्चन, इसके भी 25 क्वेश्चन, इसके भी 25 क्वेश्चन, टोटल करके 100 क्वेश्चन आते हैं। 100 क्वेश्चन आपके आएँगे 200 मार्क्स के, और एक घंटे का समय रहेगा। ये सबसे बड़ा खतरनाक है। एक घंटे में आपको 100 क्वेश्चन करना है, 200 नंबर का, और नेगेटिव मार्किंग रहेगी वन बाय फोर। ठीक है, इस प्रकार से रहेगा। अगर इसको क्वालिफाई कर जाते हैं तो टीयर टू में आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर देना पड़ेगा।
ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव पेपर इंग्लिश और हिंदी में रहेगा, ठीक है। और उसके बाद टीयर थ्री के बारे में बात करें तो टीयर थ्री जो आपका होता है स्किल टेस्ट होता है। क्या होता है? स्किल टेस्ट। यानी हम बात करें तो SSC CHSL में सबसे पहले रीजनिंग, तो आप आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले इसमें होता है रीजनिंग, मैथ्स और जीए। सर अब एक बात बताइए, मैं तो कह रहा हूं कि कभी कोई टेंशन नहीं, आप रीजनिंग का एक हाई लेवल पकड़ लीजिए, मैथ्स का एक लेवल पकड़ लीजिए, इंग्लिश का एक पकड़ लीजिए और जनरल अवेयरनेस यानी जीके का पकड़ लीजिए। बस इन चार सब्जेक्ट की अच्छी से अच्छी तैयारी करिए, उसके बाद किसी भी एग्जाम को आप फोड़ दोगे, किसी भी एग्जाम को पूरी तरह से आप तैयारी कर लोगे। तो ये SSC CHSL एक नए अवसर के साथ आपके सामने उपस्थित हुई है और इसकी मोटी जानकारी, बस इतनी ही जानकारी चाहिए कि स्टूडेंट को, उसके बाद कुछ नहीं है। सबसे पहली जानकारी तो क्या होता है कि क्या आपकी उम्र हो गई है, तो हाँ हो गई है। अगर आप ये एग्जाम दे सकते हो तो दे सकते हैं। साहब अभी तो नवंबर चल रहा है, पूरा नवंबर पड़ा हुआ है, पूरा दिसंबर पड़ा हुआ है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, सर पांच महीने में तो मैं कह रहा हूं पांच एग्जाम फोड़ सकते हो, ठीक है। तो बिल्कुल आप बिल्कुल मन से, तन से, बिल्कुल दिल से लग जाइए इस एग्जाम में। और इस एग्जाम को देखो, सिंपल सी बात है, 2021 में अगर इसकी एग्जाम होगी, उसके बाद टीयर टू 2021 में आप फाइनल सिलेक्शन हो जाएंगे। सर इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? अगर आप 18 के हो चुके हैं, 19 साल में अगर आपकी नौकरी लग गई तो दुनिया का सबसे बेहतरीन जगह आप पहुंचा, ठीक है। इसी आशा के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि बिल्कुल इस एग्जाम की तैयारी, इस एग्जाम की नहीं साहब, एमपी, MP POLICE की वैकेंसीज भी अप्रैल में ही है। इसका मतलब क्या हुआ, आप अगर MP POLICE में क्या आ रहा है, रीजनिंग आ रहा है, मैथ्स आ रहा है, जीके आ रहा है, ये तीनों की तैयारी करोगे ये भी हो जाएगा। अभी दिसंबर में आपका रेलवे आ रहा है, उसकी तैयारी कर रहे हो, वो की वही सारी चीजें, कुछ भी नहीं है साहब, तैयारी वो की वही है, बस आपका जुनून होना चाहिए। ओके, स्टार्ट हो जाइए आज के इसी दिन से SSC CHSL और 2021 को अपने नाम करिए। इसी आशा के साथ थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।